Hello guys, I am Sheenam. Welcome back to my channel. I hope you all are doing really very good. तो आज हम बनाने जा रहे हैं अदरक का अचार। ये झटपट से तैयार होने वाला अदरक का अचार है। इसको तैयार करने में बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है। चलो देखते हैं ये अचार कैसे बनता है। अदरक का अचार बनाने के लिए हमें चाहिए अदरक। यहाँ पर मैंने 200 ग्राम अदरक ली है। नमक, नींबू का सत। नींबू के सत को हम टाटरी या फिर नींबू का फूल भी कहते हैं। आप इसकी जगह पर नींबू या फिर विनेगर, सिरका का भी यूज़ कर सकते हैं। अदरक को सबसे पहले हम धो के अच्छे से सुखा लेंगे। अगर ये गीला रहेगा तो जल्दी अदरक का अचार ख़राब होने का डर बना रहता है। यहाँ पर मैंने अदरक को सुखाने के बाद छील लिया है। अब हम इसे लंबे लंबे जूलियंस में कट करेंगे। अदरक को मैंने लंबे जूलियंस में कट कर लिया है। अब हम सबसे पहले इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। और एक ही चम्मच नींबू का सत। इसे मिक्स कर देंगे। नींबू सत डालने के कारण ये ऐसे पिंकिश रेडिश कलर का हो जाएगा। ये बहुत ही सुंदर कलर लगता है। ट्राई करें कि आप इसे ग्लास कंटेनर में ही मिक्स करें। हमारा अदरक का इंस्टेंट अचार तैयार है। मैं इसे इस कांच के कंटेनर में फिल करके रखूँगी। आप चाहें तो इसे सिरेमिक कंटेनर में भी फिल करके रख सकते हैं। हमारा चटपटा सा अदरक का अचार तैयार है। आप 10 दिन तक इसे फ्रिज के बाहर रख के और 10 दिन के बाद फ्रिज में रख के 6 महीने तक इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो then please press the like button and subscribe my channel. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।